Hi twelfthies, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइस आज के इस वीडियो में मैं एक इंपॉर्टेंट टॉपिक पर आप सभी से बात करने वाली हूं, जो कि आपको दिख गया है यहाँ पे 15 डेज की स्ट्रेटेजी आप सबकी क्या रहने वाली है, क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट हैं जो इस टाइम को काफ़ी अच्छी तरीके से यूटिलाइज कर रहे हैं और उन्हीं में से काफ़ी सारे स्टूडेंट्स वो भी हैं जो इस टाइम को एक तरीके से यूटिलाइज नहीं कर रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं बाहर की चीज़ों में। तो गाइस सबसे पहले तो मैं एक चीज़ बता दूं, ये जो 15 दिन है ये आप लोगों के पास एक गोल्डन टाइम पीरियड है, जिसमें आप अगर इसको अच्छी तरीके से यूटिलाइज कर लेते हो तो आप बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हो। तो सबसे पहले गाइस बात करेंगे यहाँ पर कि आप किस कैटेगरी में लाए करते हो। देखो जैसे ही मई आएगा ना, वैसे ही मई का मंथ में आपको बस, अ, सिचुएशन होती है एक पैनिक वाली कि भाई एग्ज़ाम आ गए, एग्ज़ाम आ गए। उस समय पर हमें इतना टाइम नहीं होता कि हम बाकी सारी चीज़ें जो हमारी छूट चुकी हैं उनको बहुत अच्छी तरीके से डीपली कर सकें। तो ये जो 15 दिन है ये वो समय है कि जो चीज़ें आपकी कंप्लीट नहीं हो रखी उन्हें कंप्लीट करना। तो सबसे पहले हम यहाँ बात करेंगे अपने कोर्स को कंप्लीट करने की, क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट ऐसे हैं जिनका कोर्स कंप्लीट होगा, बट बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे भी हैं जिनका कोर्स कंप्लीट नहीं है। तो सबसे पहले आप अगर इस कैटेगरी में लाए करते हो कि जिनका कोर्स कंप्लीट नहीं है, तो आपको ये 15 दिन यूटिलाइज करने हैं अपने कोर्स को कंप्लीट करने के लिए। अब आप पूछोगे कि कैसे करें, कितना सारा सिलेबस है, कैसे होगा, तो गाइज यहाँ पे स्ट्रेटेजी बनाई जाएगी। आपको यहाँ पर अपने 15 दिन आपको पता होने चाहिए कि मैं कहाँ यूटिलाइज कर रहा हूँ, मेरे कितना कोर्स है जो अभी तक नहीं हुआ है। लाइक like, हम लोग जैसे फिजिकल एजुकेशन है, इंग्लिश है हमारा, इसको बहुत ही ज़्यादा इग्नोर करके चलते हैं, मतलब ध्यान ही नहीं देते, बट ऐसा नहीं करना। देखो ये भी आपके सब्जेक्ट्स हैं, आपके मार्क्स कंसीडर किए जाते हैं इन सब्जेक्ट्स के भी, तो आपको इन पर भी एफर्ट्स करने की ज़रूरत है और ये 15 दिन में आप इनको ख़त्म कर सकते हो बहुत आसानी से। इसके साथ साथ आपके जैसे Accounts का कोई चैप्टर रहता है, बिजनेस का कोई चैप्टर रहता है, Economics का है, मैथ्स का है, तो आप यहाँ पर टारगेट फिक्स कर सकते हो कि 2 दिन के अंदर मुझे लाइक फिजिकल एजुकेशन कंप्लीट करनी है, 3 दिन के अंदर मुझे अपने बिजनेस के 6 चैप्टर कंप्लीट करने हैं, तो डेली के 2 चैप्टर अगर मैं करूँगा तो बहुत आसानी से हो जाएंगे। Economics में मेरे अभी 3 चैप्टर छूटे हुए हैं जिन्हें मैंने नहीं पढ़ा है, तो यानी कि वो 3 दिन या 2 दिन के अंदर मैं आराम से कंप्लीट कर सकता हूँ। चलो मान लो 3 दिन के अंदर, तो 3 दिन में कितने घंटे देने वाले हो, दो दो ढाई ढाई घंटा, और बाकी के घंटे आप कहाँ यूटिलाइज करोगे। तो आपके पास ना सिर्फ आपके डे का प्लान होना चाहिए बट आवर का प्लान होना चाहिए कि हर घंटे आप कहाँ कहाँ यूटिलाइज करने वाले हो, तो वो आपको स्ट्रेटेजी बनानी है। अगर आपको ये दिक्कत आती है ना गाइस कि भाई ये चैप्टर में मुझे नहीं पता कितने टाइम में होगा, लाइक जैसे Accounts का डिसोल्यूशन है, तो आप मुझे मैसेज कर सकते हो इंस्टाग्राम पर, youtube पर कमेंट कर दो यार कि भाई मैम डिसोल्यूशन का चैप्टर हम कितने दिन में कंप्लीट कर सकते हैं, तो मैं बता दूंगी उसमें इतने टॉपिक्स हैं, इतना समय आपको एक दिन में देना है मिनिमम, लाइक ढाई घंटा तीन घंटा, और आप तीन से चार दिन के अंदर उसे कंप्लीट कर सकते हो आराम से वो भी। तो आपको ये पंद्रह दिन जिन स्टूडेंट्स का कोर्स कंप्लीट नहीं है, कोर्स को कंप्लीट करने में लगाओ, डेली के मिनिमम आठ से दस घंटा पढ़ो इस समय पर, इस समय पर। और मिनिमम बोला ये मैंने, मैक्सिमम नहीं बोला, तो मैक्सिमम आपकी श्रद्धा है आप कितना पढ़ना चाहते हो, लेकिन मिनिमम आठ से दस घंटा इस समय पर आपको अपनी पढ़ाई को देना चाहिए। उसके बाद अब हम बात करेंगे गाइस सेकेंड कैटेगरी में। बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जिनका कोर्स कंप्लीट हो रखा है, सब कुछ हो रखा है, तो अब वो क्या करें? तो गाइज आपको आना है इस समय पर डिफ़िकल्ट टॉपिक्स पर। डिफ़िकल्ट टॉपिक्स कौन से, यानी कि आपने अपने चैप्टर्स तो कंप्लीट कर लिए बट फिर भी कुछ टॉपिक ऐसे हैं जिनके क्वेश्चंस आते हैं तो आप अटक जाते हो, या फिर इस चैप्टर के बहुत डिफ़िकल्ट क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, या फिर ये टॉपिक मुझे पर्टिकुलरली डिफ़िकल्ट लगता है, मेरा कोर्स कंप्लीट है बट ये डिफ़िकल्ट लगता है मुझे, तो मुझे अब ये टाइम जो है अपना पंद्रह दिन का उन पर कंसिडर करना है, क्योंकि देखो मार्क्स तो लगने हैं, मार्क्स आपके कंसीडर तो किए जा रहे हैं, हालांकि आपका एग्जाम है, एंट्रेंस एग्जाम है, बट गाइस जो आपकी इतनी मेहनत है, आपकी पढ़ाई है, एंट्रेंस में भी सेम पढ़ाई ही आपकी आ रही है, तो आपको पढ़ना तो देखो पड़ेगा, अदरवाइज एंट्रेंस कैसे क्लियर होगा। तो पढ़ाई के लिए यही समय आपको दिया गया है, इसलिए आपको पढ़ना है। ये सोच के मत बैठ जाओ कि भाई हमारे तो मार्क्स ही नहीं लग रहे हैं इसके, तो हम क्यों पढ़े। सो गाइस देखो नहीं पढ़ोगे तो एंट्रेंस क्लियर नहीं होगा, एंट्रेंस क्लियर नहीं होगा तो कॉलेज में एडमिशन कैसे होगा, इसलिए आपको पढ़ना है। तो जो डिफ़िकल्ट टॉपिक्स हैं वो स्टूडेंट्स जिनका कोर्स कंप्लीट है वो इस स्टेप को स्किप करके यहाँ आए और अपने डिफ़िकल्ट टॉपिक्स को कवर करें, जहाँ पर उनको दिक्कत आ रही है उन टॉपिक्स को कवर करें और क्या करें, थर्ड स्टेप पर आएँ। थर्ड स्टेप आपका है गाइस रिवीजन का। रिवीजन अपनी स्टार्ट कर दें वो स्टूडेंट्स जिसका ये भी कैटेगरी कंप्लीट हो जाएगी वो अब रिवीजन पर आ सकते हैं। रिवीजन कैसे करनी है, तो सबसे पहले रिवीजन होती है गाइस अपनी खुद की बुक से, क्योंकि बुक्स में बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिसे हम पढ़, पढ़ते वक्त जल्दी में पढ़ते हैं या फिर इग्नोर करके चलते हैं। तो अभी ये समय है जो आपको हर एक छोटी-छोटी चीज़ों पर ध्यान देना है। जैसे मैं नेशनल इनकम की बात करूं, अक्सर students real GDP nominal GDP को छोड़ते हुए चलते हैं, जबकि उसमें से क्वेश्चन आता ही आता है। इंटरमीडिएट गुड्स को छोड़ के चलते हैं कि आखिर है क्या इंटरमीडिएट गुड्स, फाइनल गुड्स, इस पर डिफरेंस आता ही आता है। तो आपको वो भी छोटे-छोटे टॉपिक, हर एक टॉपिक को कवर करना है। सो रिवीजन सबसे पहले बुक से करो, उसके बाद आप सैम्पल पेपर ले सकते हो, उसके बाद आपके पास नेट पर बहुत भरमार है, आपके पास मटेरियल अवेलेबल है, आप उसमें से प्रैक्टिस कर सकते हो, सैम्पल पेपर से प्रैक्टिस कर सकते हो। तो रिवीजन करनी है। वो स्टूडेंट्स जिनका ये दो स्टेप कंप्लीट हो जाएंगे।
उसके बाद अगर और भी कोई कसर है तो गाइज अपने कंसेप्ट क्लियरिटी को इतना मजबूत कर लो कि कोई भी क्वेश्चन आए आप कर सको। हमेशा रट्टाफिकेशन से पास नहीं होया जाता, हमेशा Accounts, business, eco concept clarity मांगते हैं। तो जो जो कंसेप्ट है उनको इतना मजबूत करो कि कोई भी क्वेश्चन आ जाए मैं कर लूँगा या कर लूँगी। तो इस तरीके से आप 15 दिन की अपनी स्ट्रेटेजी बनाओ और उसके अकॉर्डिंग प्लान करो। जो स्टूडेंट्स रिवीजन पे हैं, जो स्टूडेंट डिफिकल्ट टॉपिक पर हैं, उन्हें भी 15 दिन अपने घंटे कैसे यूटिलाइज़ करने हैं उस पर ध्यान देना है। उसका मतलब ये नहीं है कि आप उस पर ध्यान ना दो, आपको भी ध्यान देना है गाइज कि आपका हर एक घंटा कहाँ यूटिलाइज़ हो रहा है और वो वर्थफुल होना चाहिए। तो इस तरीके से अपनी तैयारी करो, 15 डेज स्ट्रेटेजी ज़रूर बनाओ। अगर कहीं पर कहीं पर भी कोई दिक्कत है किसी चैप्टर को लेके तो आप मेरे साथ शेयर कर सकते हो। इंस्टाग्राम पर आईडी है tabita massey, या फिर मुझे कमेंट के थ्रू भी बता सकते हो। Thank you.